नमस्कार मैं रंजनसानी और आप देख रहे हैं बिजनोर एक्सप्रेज गाजाबाद में इसकूली छात्र की हुई हाथसे में मौत के बाद CM योगी अधित्यनाथ ने परिवाहन विभाग के प्रस्तुती करण देखने के बाद कहा कि सड़क दुरगटना से मौत्यू के दर में कमी के लिए व्यापक पैमाने पर कार्य करने की आवशक्ता है इसके लिए उच्छ शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा के सभी विध्यालों में रोड सेफ्टी किलब का गठन किया जाए वही इसकूल बसों की फिटनेस जाशने को लेकर यूपी में अभ्यान चलने के साथ साथ अब बिश्नौर का परिवन विभाग भी हरकत में आया है शासन से मिले निर्देश के बाद बिश्नौर A.R.T.O. सहित परिवाहन विभाग के अधिकारियों द्वारा जन्पत के सभी इसकूलों में लगे वहनों की चेकिंग की जा रही है बिश्नौर शहर के नुमाईश ग्राउंड में ड्राइवरों के जरीए इसकूली वहनों को बुला कर अधिकारियों द्वारा वहनों की मैंटिनेंस को चेकिया जा रहा है चेकिंग के दौरान परिवान विभाग के संभागे निरिक्षक ने बताया की जन्पत के स्कूलों में चात्र शात्राओं को लाने ले जाने वाली सभी वहनों को चेक किया जा रहा है उनके द्वारा लगभग अभी तक 350 के आसपास वहनों को चेक किया गया है और यह अभ्यान निरंतर चलता रहेगा माइनर कम्या है तो उनको मोटिष दिये जा रहे हैं कि उनको कम्यों को दूर कराने के बाद ही वर वर दसन चलत करें कि अदिक्तर गाड़ियां सही पाई जारी है पापी समय से गाड़ी चली नहीं थी तो कुछ लिए उनके लिए क्या एक्षण रहेगा आपकी तरब से उनकी पिजनाओर की सभी ताजा खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सबस्क्राइब करें